स्वागत है आपका एक बार फिर से चैनल filmy memories में। आज के वीडियो में फेमस स्क्रीन राइटर, प्रोड्यूसर और Director Kamal Amrohi जी के फिल्मी करियर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। उम्मीद हमारी कोशिश आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इनकी डेब्यू मूवी आई थी उन्नीस सौ चालीस में, जिसमें इसने इन्होंने स्क्रीन राइटिंग की थी और मूवी का नाम था पागल। इसको डायरेक्ट किया था ए आर कादर साहब ने। इस मूवी लीड कास्ट में थे पृथ्वीराज कपूर, माधुरी, सितारा देवी और नूर मोहम्मद चार्ली। इस मूवी का बजट था पाँच लाख रुपए। इस मूवी ने कमाई की अड़तीस लाख की। कमाई के अनुसार इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर हिट करार दिया गया। इनकी अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ चालीस में, जिसका नाम था भरोसा। इसमें भी इन्होंने स्क्रीन राइटिंग की थी। इसके डायरेक्टर थे सोहराब मोदी जी। इस मूवी में लीड कास्ट में थे चंद्रमोहन, सरदार अख्तर, मजहर खान, शीला और माया देवी। इनकी अगली मूवी उन्नीस सौ पैंतालीस में आई थी, जिसका नाम था फूल। इसके स्क्रीन राइटर थे कमाल अमरोही जी और इसको डायरेक्ट किया था कि आसिफ साहब ने। इस मूवी लीड कास्ट में थे पृथ्वीराज कपूर, वीना कुमारी, सुरैया, सितारा देवी, याकूब खान और आगा। इस मूवी का बजट था पाँच लाख। इस मूवी ने कमाई की चालीस लाख की। इस मूवी को सेमी हिट करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ छियालीस में, इसका नाम था शाहजहां। इस मूवी को डायरेक्ट किया था अब्दुल राशिद कादर साहब ने। इस मूवी लीड कास्ट में थे के एल सहगल, नसरीन, रागिनी रागिनी कंवर और रहमान। इस मूवी का बजट था पाँच लाख। इस मूवी ने कमाई की साठ लाख की। कमाई के अनुसार इस मूवी को बॉक्स ऑफिस सुपर हिट करार दिया गया। कमाल अमरोही जी के डायरेक्शन में सबसे पहली मूवी आई थी उन्नीस सौ उनचास में, जिसका नाम था महल। इसमें लीड कास्ट में थे अशोक कुमार, मधुबाला, लक्ष्मी, शीला नायक और जगन्नाथ। इस मूवी का बजट था तीस लाख रुपए। इस मूवी ने भारत में कमाई की अस्सी लाख की और दुनिया में कमाई की एक करोड़ पैंतालीस लाख की। कमाई के अनुसार से इस मूवी को सुपर हिट करार दिया गया। इनकी अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ तिरपन में, इसका नाम था दायरा। इसके प्रोड्यूसर Director Kamal Amrohi साहब थे। इस मूवी लीड कास्ट में थे मीना कुमारी, प्रतिमा देवी, रूपमाला, नासिर खान और रमेश कपूर। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ साठ में, जिसका नाम था दिल अपना प्रीत पराई। इसको डायरेक्ट किया था किशोर साहू साहब ने। इस मूवी लीड कास्ट में थे राजकुमार, मीना कुमारी, नादिरा कुमारी नाज, प्रतिमा देवी और ओम प्रकाश। इस मूवी का बजट था पैंतालीस लाख। इस मूवी ने भारत में कमाई की नब्बे लाख की और दुनिया में कमाई की एक करोड़ अस्सी लाख की। कमाई के अनुसार इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर हिट करार दिया गया। इनकी अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ साठ में, जिसका नाम था मुगले आजम। इसके स्क्रीन राइटर थे कमाल अमरोही और डायरेक्टर थे के आसिफ जी। इसमें लीड कास्ट में थे पृथ्वीराज कपूर, दिलीप कुमार, मधुबाला, दुर्गा खोटे, निगार सुल्ताना, अजीत और मुराद। इस मूवी का बजट था एक करोड़ पचास लाख। इस मूवी ने भारत में कमाई की पाँच करोड़ पचास लाख की और दुनिया में ग्यारह करोड़ की कमाई की। कमाई के अनुसार इस मूवी को ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ इकसठ में, जिसका नाम था जिंदगी और ख्वाब। इस मूवी को डायरेक्ट किया था एस बनर्जी जी ने। इस मूवी लीड कास्ट में थे राजेंद्र कुमार, मीना कुमारी, नाजी, मुमताज बेगम, जयंत, अजीत और आगा। इस मूवी का बजट था पैंतालीस लाख। इस मूवी ने भारत में कमाई की साठ लाख की और दुनिया में एक करोड़ बीस लाख की कमाई की। कमाई के अनुसार से इस मूवी को एवरेज करार दिया गया। अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, इसका नाम था पाकीजा। इसके प्रोड्यूसर, स्क्रीन राइटर, डायरेक्टर सब कुछ कमाल अमरोही जी थे। इस मूवी लीड कास्ट में थे राजकुमार, मीना कुमारी, वीना, नादिरा, गीता कपूर, अशोक कुमार, कमल कपूर। इस मूवी का बजट था एक करोड़ तीस लाख। इस मूवी ने भारत में तीन करोड़ की और दुनिया में छह करोड़ की कमाई की। कमाई के अनुसार से इस मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट करार दिया गया। इनकी अगली मूवी आई थी उन्नीस सौ सतहत्तर में, इसका नाम था शंकर हुसैन। इसके स्क्रीन राइटर कमाल अमरोही थे और डायरेक्टर थे यूसुफ नकवी जी। इस मूवी लीड कास्ट में थे प्रदीप कुमार, कमलजीत, मधुचंदा, दीना पाठक, श्रीराम लागू। इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करार दिया गया। अगली मूवी उन्नीस सौ उन्यासी में बनी मजनून। इसको कमाल अमरोही ने डायरेक्ट किया था। इसमें राजेश खन्ना, राखी गुलजार, परवीन बाबी थे, लेकिन ये मूवी रिलीज नहीं हो पाई किसी कारण से। इनकी लास्ट मूवी आई उन्नीस सौ तिरासी में रजिया सुल्तान। इस मूवी को डायरेक्ट किया था कमाल अमरोही जी ने। इसमें लीड कास्ट में थे धर्मेंद्र, हेमा मालिनी, परवीन बाबी, वीना, प्रदीप कुमार, अजीत। इस मूवी का बजट था दस करोड़। इस मूवी ने कमाई की दो करोड़ की। बॉक्स ऑफिस इस मूवी को बैड लक डिजास्टर करार दिया गया। तो व्यूवर्स, ये फेमस स्क्रीन राइटर, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर कमाल अमरोही जी की मूवीज़ का बॉक्स ऑफिस एनालिसिस था। इनके स्क्रीन राइटिंग में और इनके डायरेक्शन में बनने वाली कौन सी मूवी आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, कौन सी आपकी फेवरेट मूवी रही, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और व्यूवर्स, किस एक्टर या एक्ट्रेस या फिर प्रोड्यूसर डायरेक्टर का बॉक्स ऑफिस एनालिसिस आप देखना चाहते हैं, इसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। व्यूवर्स, हम वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। Thanks for full video.